Hello everyone, BSOG 171 में आज हम लोग ब्लॉक 3 पढ़ेंगे क्रिटिक्स। इसमें से मैं आपको यूनिट 11 कवर करा चुकी हूँ। आज हम पढ़ेंगे हमारा लास्ट चैप्टर यूनिट 12। क्या है ये? Resistance and protest. इसका कंटेंट देख लो। Introduction, caste, the Hindu social universe, early critics and struggles, Brahminical tyranny and caste oppression, post independence Dalit activism. ठीक है, तो आज हम टोटल 3 टॉपिक्स को कवर करेंगे, बाकी बचे 2 टॉपिक्स को मैं अलग से दूसरे वीडियो में कवर करा दूंगी। ठीक है, ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है और सबसे लास्ट चैप्टर है, इसलिए हम इसे अच्छे से भी पढ़ेंगे। इंपॉर्टेंट चैप्टर है तो एग्जाम में क्वेश्चंस आने की भी चांसेस ज़्यादा है। ठीक है, तो इस चैप्टर में मेनली फोकस हिंदू सोसाइटी पे किया गया है। ठीक है, तो हम जितने भी resistance, protest ये सारे जो हुए थे हमारे पास्ट में, वो हिंदू पर्सपेक्टिव से पढ़ेंगे। ऐसे भी देखो हमारे Indian society में जितने भी कास्ट, सब कास्ट, ये सारे चीज़ जो बने हैं मेनली प्रिवेल किस में करते हैं? हिंदू सोसाइटी में। ठीक है, ऐसे तो सारे रिलीजन में देखने को मिलते हैं, मुस्लिम्स में भी, सिख्स में भी, क्रिश्चियन में भी, लेकिन जिस तरीके से ये हिंदुइज्म है वो शायद ही दूसरे रिलीजन में हो। ठीक है, इसीलिए यहाँ पे जो मेन फोकस है वो हिंदू सोसाइटी पे है। ठीक है, इसके अलावा आप सभी को तो पता ही होगा कि किस तरीके से ब्राह्मणिज्म के वजह से हमारे यहाँ पे सारे वर्ण सिस्टम बने और जितने भी सोशल ऑर्डर में डिवीज़न हुआ वो सब किस वजह से हुआ? ब्राह्मणिज्म के वजह से। ठीक है, तो हमारे जितने भी एंशिएंट में बहुत सारे रिलीजन थे, जैसे कि बुद्धिज़्म हो गए, जैनिज्म हो गए, सिखिज्म हो गए, ये सारे क्या कर रहे थे? मेनली अपोज करते थे इन सारी चीज़ों को, क्योंकि हिंदुइज्म में कास्ट, सब कास्ट ये सारे चीज़ तो थे ही, बहुत सारे गलत चीज़ें भी हो रही थी, जैसे कि अनटचेबिलिटी हो गया, सती सिस्टम हो गया, चाइल्ड मैरिज हो गया, फीमेल फोर्टिसाइड हो गया। ये सारे क्या थे? ये सारे मेनली किस में प्रिवेल करते थे? हिंदुइज्म में। ठीक है, तो इसी वजह से जो मेन Resistance हुआ वो हिंदुइज्म में हुआ। ठीक है, तो यही सारे बातें हैं इंट्रोडक्शन में। ठीक है, नेक्स्ट मूव करते हैं हम caste, the Hindu social universe. ठीक है, तो यहाँ पे बात है कास्ट की। कास्ट क्या है? यही है फॉर्मस्ट फॉर्म जिसके वजह से इंडिया में इतना स्ट्रैटिफिकेशन हुआ। ठीक है, तो कोई भी इंडिविजुअल वो फिक्स्ड हो जाता था अपने बर्थ के अकॉर्डिंग, जिस कास्ट में उसका बर्थ हुआ है। ठीक है, फिर चाहे वो कितना भी टैलेंटेड हो, कितना भी वेल्थ उसके पास हो, लेकिन उसको एक अच्छा स्टेटस नहीं मिलता था अगर वो लोअर कास्ट से है। तो एक ब्राह्मण अगर इसके पास अच्छा स्किल नहीं है, अच्छा टैलेंट नहीं है, लेकिन फिर भी लोग इसकी इज्जत करते थे, इसे बेटर चांस मिलता था। लेकिन वही एक शूद्रा, इसके पास अच्छा वेल्थ है, अच्छा स्किल है, इसके बावजूद भी वो बहुत ही नीचे रह गया और इसे कोई अच्छा अपॉर्चुनिटी नहीं मिला। ठीक है, तो यही सारे के बारे में हम बात करेंगे। इसमें मेनली दो चीज़ें हैं, caste and the ideology of hierarchy, फिर है caste as race racial theory. तो सबसे पहला देखते हैं caste and the ideology of hierarchy.
तो देखो यहाँ पे क्या बात हो रही है, कास्ट और हिरार्की, ठीक है। तो मेनली हिरार्की आता है तो क्या हुआ, ऑर्डर, ठीक है। ऑर्डर हमें पता है ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्यास एंड शूद्रास, ठीक है। तो इससे क्या हो रहा था ना, इनइक्वालिटीज हो रहा था, है ना। किस बेसिस पे इनइक्वालिटीज हो रहा था, कैसे सोसाइटी सेपरेट हो रही थी। देखो सबसे पहला था मैरिज के टर्म में, ठीक है। तो सोसाइटी में मैरिज की भी रूल फिक्स थी कि वो इंटरकास्ट मैरिज नहीं कर सकते थे, ठीक है। ये हो गया सेपरेशन। दूसरा है इंटर डाइनिंग। यहाँ पे क्या था कि दो डिफरेंट कास्ट के लोग साथ में बैठ के खाना नहीं खा सकते, यहाँ से सेपरेशन हुआ, ठीक है। तो ये सेपरेट कर रहे सोसाइटी को, और सेपरेशन से ही क्या इमर्ज हुआ, इनइक्वालिटी, ठीक है ना। फिर नेक्स्ट है division of labour observed in occupations and professions. अब यहाँ से देखो, यहाँ पे क्या हुआ, जितना भी अच्छा अच्छा काम होता था, जैसे देखो सबसे मेन इज्जत जो हमारे Indian society में मिलती है वो टीचर्स को मिलती है ना। तो मेनली जितने भी ब्राह्मण्स होते थे वो रिचुअल परफॉर्म करते थे या तो पढ़ाने का काम करते थे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, जो सबसे बेटर जॉब था उस पर किसका हक था, जो अपर कास्ट के हैं, ठीक है। और जितना भी लोअर कास्ट के लोग थे वो सारे को क्या काम मिलता था, या तो एग्रीकल्चर, लेबर का काम, या फिर कोई छोटा मोटा काम, ठीक है। और दूसरी बात, जितने भी अपर कास्ट के लोग थे वो क्या करते थे, वो अपनी स्लेव रखते थे लोअर कास्ट के लोगों को, ठीक है। मेनली इसमें वैश्यास तो इंक्लूड नहीं होंगे, जितने भी शूद्रास थे वो सारे क्या काम करते थे, ये अपर कास्ट के लोगों को सर्व करते थे, ठीक है, इनकी ज़रूरतों को पूरा करते थे। फिर क्या हुआ, यहाँ पे देखो ऑक्यूपेशन और प्रोफेशन, इन दो बेसिस पे क्या हुआ, फिर से सोसाइटी सेपरेट हुआ और इनइक्वालिटी बढ़ा, ठीक है। और फिर लास्टली कहा जा रहा है कि यहाँ से दो टर्म निकल के आया, एक सुपीरियर और दूसरा इंफीरियर। सुपीरियर कौन था, जो अपर कास्ट के लोग थे, ठीक है, उसे कहा जाता था ये सुपीरियर है। अब मैटर नहीं करता कि उसके पास स्किल है भी या नहीं, ठीक है। तो यहाँ से क्या हुआ, जितने भी अपर कास्ट के लोग थे वो सुपीरियर बन गए, ठीक है, और इंफीरियर कौन रह गया, जो लोअर कास्ट का था, ठीक है। तो ये तीन तरीके से क्या हुआ, सोसाइटी सेपरेट हो गया। कैसे कैसे, सबसे पहला मैं क्या बताई, मैरिज और इंटरडाइनिंग सेपरेट कर दिया, दूसरा ऑक्यूपेशन एंड प्रोफेशन, ठीक है, और तीसरा सुपीरियर और इंफीरियर का टर्म। ये तीन वजह से सोसाइटी सेपरेट हो गई। सेपरेशन से क्या हुआ, इनइक्वालिटीज इमर्ज हुआ, लोगों में स्टीरियोटाइप्स आने लगे और वो क्या करने लगे, जितने भी लोएस्ट कास्ट के लोग थे उनके साथ गलत व्यवहार करना स्टार्ट किया और इनका बहुत ही एक्सप्लॉयटेशन हुआ, ठीक है। ये था सारा caste and the ideology of hierarchy में, ठीक है। अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे caste as race racial theory. तो यहाँ पे देखो टर्म क्या आया, रेशियल थ्योरी। रेशियल का मतलब क्या होता है, differentiation on the basis of colour of skin, ठीक है। तो स्किन के कलर के बेसिस पे क्या कर रहे थे, ये डिफ्रेंशिएट कर रहे थे, ठीक है। और देखो इस रेशियल थ्योरी का ओरिजिन कब से हुआ, जब से इंडिया में आर्यन का इन्वेजन हुआ, ठीक है। तो आर्यन क्या थे? वो सारे बाहर से आए थे, ठीक है। आर्यन को कहा जाता है conquerors to the Indo Gangetic plain. ये हमारे गंगा के प्लेन में आए, इंडिया को कनकर किया, यहाँ पे रहना स्टार्ट किए, ठीक है। ये सबसे पहले थ्री फोल्ड डिवीज़न लेके आए। ये थ्री फोल्ड डिवीज़न क्या था? वही जो वन सिस्टम है, ब्राह्मण, क्षत्रियाज और वैश्याज, ये थे थ्री फोल्ड डिवीज़न, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, फिर एक टर्म आया दास, ठीक है। ये दास वर्ड यूज किया गया जो हमारे इंडिया के लोग यहाँ पे रह रहे थे, ये बाहर से भी आए और हमारे ही लोगों को हमारे स्किन के कलर के बेसिस पे क्या किए, डिफ्रेंशिएट किए, ठीक है। और उसे ही कहा गया रेशियल थ्योरी, यानी कि ये क्या किए, रेस के बेसिस पे, है ना, मेरे स्किन के कलर के बेसिस पे हमें क्या किए, अपने आप से अलग माना और हमें नाम दे दिया नॉन आर्यन ग्रुप्स, ठीक है। और वो नॉन आर्यन ग्रुप्स ना कह के क्या कहते थे, दास, ठीक है। तो मेनली इंडिया के लोग जो थे उनका स्किन का टोन जो है वो थोड़ा डार्क होता था और इनके लिए डार्क पीपल का कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं था, ठीक है। तो यहाँ से आइडिया निकला रिचुअल प्योरिटी का, ठीक है। तो वो अपने आप को बहुत प्योर समझते थे और जो हमारे इंडिया के लोग थे उसे इम्प्योर कहते थे, ठीक है। जिस तरीके से वन सिस्टम में इंटरकास्ट मैरिज अलाउड नहीं है, उसी तरीके से ये आर्यन भी क्या करते थे, जो यहाँ के लोग थे उनके बीच में शादी नहीं करते थे, ठीक है। उल्टा उसके साथ गलत व्यवहार करते थे, ठीक है, उन्हें नीचा दिखाते थे, इस तरीके का हरकत कर रहे थे। तो धीरे धीरे करके यहीं से डिफ्रेंशिएशन स्टार्ट हुआ, ठीक है। तो मेनली शूद्रास जो थे वो सबसे लोअर कास्ट कहा जाता है, इनके बीच में डिफ्रेंशिएशन, उसके बाद वुमेन, ठीक है। तो यहाँ से ही स्टार्ट हुआ हमारे सोसाइटी में क्या, इनइक्वालिटी, ठीक है। तो मेन जो ओरिजिन पूछेगा कि इतना डिवीजन जो स्टार्ट हुआ, इतना इनइक्वालिटी आने लगा, वो कहाँ से आया, वो आया यहाँ से, ठीक है। तो समझ गए होंगे कि किस तरीके से इनइक्वालिटी का ओरिजिन हुआ और कैसे इंडिया के लोग ही यहाँ पे इनइक्वालिटी फेस करने लगे, बस आर्यन के इन्वेजन से, ठीक है। तो यही सारे चीज़ थे रेशियल थ्योरी में। आई होप आप सारे चीज़ समझ गए होंगे। देखो ये जो आर्यन इन्वेजन हुआ था ना, यहीं से इनइक्वालिटी स्टार्ट हुआ, अभी मैंने बताया है ना। तो आगे जाके जितना भी सोशल रिफॉर्म हुआ हमारे इंडिया में, वो सारे क्या कर रहे थे, इन थ्योरीज को यूज़ कर रहे थे, है ना। सारे लोग क्या कर रहे थे, वेद पढ़ रहे थे। आर्यन के इन्वेजन के बाद क्या हुआ, वैदिक एज आया, ठीक है। तो वैदिक एज के बाद बहुत सारे लोग लिखना स्टार्ट करने लगे। तो उनके थ्रू क्या किए, जितने भी वेद थे और जितने भी अलग अलग टाइप के बुक्स थे वो सारे को पढ़ना स्टार्ट किया। लोग समझे कि पहले सोसाइटी में कोई इनइक्वालिटीज नहीं था और जितने भी रिचुअल्स हमारे सोसाइटी में फॉलो हो रहे थे वो सारे चीज़ पहले नहीं थे। तो धीरे धीरे लोगों में वेस्टर्न आइडियाज़ डेवलप होने लगे, वो हमारे INDIAN SOCIETY की एंशिएंट टेक्स्ट को उठा के पढ़ने लगे।
ठीक है। तो इस तरीके से क्या हुआ ना, सोशल रिफॉर्म स्टार्ट हुआ इंडिया में, ठीक है। तो इसके आगे जो टॉपिक है इन सारे में बताएंगे कि किस तरीके से सोसाइटी में रिफॉर्म हुआ और हमारे सोशल रिफॉर्मर का क्या कंट्रीब्यूशन है, ये सारी चीज़ें हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। मैं आपको बोली थी कि अर्ली क्रिटिक्स और स्ट्रगल तक कवर करा दूंगी, लेकिन ये सारी चीज़ मैं आपको कल ही पढ़ा दूंगी, क्योंकि इनसे क्या होगा, आगे के टॉपिक्स लिंक होते रहेंगे, ठीक है। तो ये चैप्टर मुझे बहुत इंपॉर्टेंट लगा, इसीलिए मैं इसे सेपरेटली दो वीडियो में कवर करूंगी और अच्छे से आपको बता दूंगी, ताकि एग्जाम में कोई भी सवाल छूटे नहीं, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही छोड़ती हूँ, कल मैं पूरा चैप्टर कंप्लीट करवा दूंगी और फिर आपका ये बुक कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, have a good day.